और उत्तर प्रदेश में फ्री की राजनीती का दौर तेज हो किया। दरसल समानवारी पार्टी के अध्रक्ष अकिलेश चादव ने वादा किया है कि उनकी सरकार आई तो 300 यूनिट तक मुफ्त बिज्वी किसानों को सीचाए के लिए फ्री बिज्वी हम देंगे। उनकी इसी एलान पर सीम योगी ने हमला बोला। सीम योगी ने अकिलेश चादव को याद दिला दिया कि उनके समय प्रदेश की बिज्वी विवस्था ठीक है। पर सवाल अब यह है कि क्या फ्री वाला वादा वोटों की गैरंटी को सुनिश्रित कर पाएगा। देखिए। यूपी में चुनावी शंकनाद होने के साथ ही चुनावी वादों की से लगनी शुरू हो गई है। फ्री की राजनीती दिल्ली से पंजाब होते हुए अब यूपी में भी आ गई है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादों ने प्रदेश में 300 यूनिट तक मुफ्त विज्ली और किसानों को सिचाई के लिए फ्री विज्ली देने का वादा कर दिया। अखलेश यादों के इस बयान पर यूपी के सियम योगी आदितनाथ ने तंज पसा और पूछा कि समाजवादी पार्टी के शासर में बिज्ली आती ही नहीं थी तो मुफ्त की बात कहां से आ गई। आज हम कह सकते हैं उत्तर प्रदेश में बिना भेदवाओं के हर एक गरीब की जोपड़ी में भी और राजमाहल में रहने वाले बेक्ट के घर में भी बिज्ली हर समय जलती भी दिखाई देती है। यूपी के उर्जा मंत्री शिकान शर्मा ने भी एक ट्वीट कर अखलेश यादों के इस वादे को जहां सा बताया। इससे पहले आमाद्मी पार्टी ने भी यूपी की जनता के लिए 300 यूनिट फ्री बिज्ली, लोन माफी और बकाया बिज्ली बिल माफी जैसे कई बड़े-बड़े वादे किये थे। इस साल पांच राजियों उत्तर प्रदेश, उत्राखंड, पंजाब, गोवा और मडिपूर में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। और पार्टियों को लगता है कि मुफ्त के दाव से उनकी जोली वोटों से भर जाएगी। अब देखना है कि वोटर किस पर भरोसा करता है। उशाल पांडे, Z-Media